सद्गुरू, शादी कितनी जरूरी है और मुझे ये कैसे पता चलेगा कि ये मेरे लिए सही रस्ता है? क्या आप शादी शुदा है? नहीं नहीं, क्यूंकि जादातर लोग ये सवाल बाद में पूछते हैं आप सही समय पर पूछ रहे हैं रेखिए, पहले ये समझते हैं कि लोग शादी क्यूं करते हैं एक इंसान के तौर पर चाहे आप आदमी हो या औरत आपकी कुछ जरूरते होती है जब आप आठ साल के थे आपका नाम क्या है? अनुशका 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 ठीक है अगर आप शादी करेंगी तो हम आपका नाम आधा काड़ देंगे हम आपको अनुशका अनुशका क्यूंकि शादी करने के लिए आपको संस्कृत विद्वान कहा मिलेगा? तो जब आप आठ साल के थे अगर मैं कहता हूँ अनुशका आप शादी करना चाहती है वो बकवास लगती है, है ना? मेरा मतलब है तब उस सवाल का कोई मतलब नहीं था हा? उस सवाल के कोई माईने नहीं थे अगर मैं आपसे तब पूछता जब आप 6 के थे तो उसका कोई मतलब नहीं होता जब आप 8 के थे तो ये इस पर निर्भर करता है कि आपका परिवार किस तरह का है ये या तो एक मजाक होता या आप इसका विरोध करते या इसे वाकई समझे बिना आप हां कह देते अगर मैं ये सवाल आपसे 14 साल की उम्र में पूछता तो आप थोड़ा शर्मा थे क्यूंकि आप सोचने लगे थे क्यूंकि शरीर एक खास तरीके से बढ़ने लगा है हार्मोंस ने बुद्धी पर कबजा करना शुरू कर दिया है और अब आप सोच रहे हैं अगर मैं आपसे 18 साल की उम्र में पूछता हूँ तो आपकी परवरिश के माहौल के आधार पर आपका जवाब सपश्ट रूप से हां या नहीं होगा अभी नहीं या बिल्कुल नहीं ये इस पर निर्भर करेगा कि आपके साथ 14 से 18 की बीच क्या हुआ है हां तो अब ये अच्छा है कि उन सभी पड़ावों से गुजरने के बाद अब आप खुद सवाल कर रहे हैं नकि मैं आपसे पूछ रहा हूँ ये आपके माता पिता आपसे पूछ रही है आप खुद ये सवाल पूछ रही है क्या मुझे शादी करने की जरूरत है तो जरूरते होती है जब आप एक इनसान के रूप में होते हैं तो शारिरिक जरूरते होती है भावनात्मक जरूरते होती है मांसिक जरूरते होती हैं, सामाजिक जरूरते होती हैं, आर्थिक जरूरते होती हैं, ये सारी चीज़ें होती हैं। लोग शायद इन चीजों के बारे में जागरूखता से नहीं सोचना चाहेंगे, कियो उन्हें लगता है कि अगर वो इन चीजों के बारे में सोचेंगे, तो उनकी शादी बतसूरत हो जाएगी. पर वैसे भी ये चीज़ें तो हैं ही, अगर ये अरेंज्ट मेरिज है तो कोई दूसरा इस बारे में सोच रहा है अगर आप इसे खुद अरेंज कर रहे हैं, तो आप निश्शिती इस बारे में सोच रहे हैं हाँ या नहीं, ये सब सोच विचार होते है तो आजकल महिलाओं के लिए मैं ये कह रहा हूँ कि दुनिया कुछ हग तक बदल गई है अब सामाजिक और आर्थिक कारणों के लिए जरूरी नहीं है कि उसे शादी करनी ही पड़े जब तक कि आप बस शरीर के साथ ही नहीं आई हो आपने ही समझी अगर आप सिर्फ शरीर हैं और आप में दिमाग नहीं है तो अलग बात है वरना एक औरत को अब सामाजिक और आर्थिक कारणों से शादी करनी की जरूरत नहीं है उसके पास चुनाव है वो अपनी खुद की आर्थिक और सामाजिक स्थितियों का खयाल रख सकती है सौ साल पहले ऐसा नहीं था आप में शादी के लिए चाहिए शारिरीक भावनात्मक ये मानसिक जरूरतें न भी हो फिर भी बस सामाजिक और आर्थिक कारणों के लिए आपको शादी करनी होती थी हाँ? पर अब ऐसा नहीं है ये थोड़ी बहुत आजादी है अब आपके शादी करने के कम से कम दो कारण खत्म हो गए है अब आपको बागी तीन पर विचार करना है बस क्या आपको मानसिक तोर पर एक जीवन साथी की जरूरत है? क्या आपको जीवन साथी की भावनात्मक जरूरत है? आपकी शारेरिक जरूरतें वे कितनी प्रबल हैं? आपको इसे अपने हिसाब से देखना होगा. ये कोई सामाजिक नुस्खा नहीं है कि हर कोई शादी करे या हर कोई शादी न करे, ये कारगर नहीं होगा. एक व्यक्ति के रूप में आपकी जरूरतें कितनी तीव रहें. अगर ये एक हलकी जरूरत है, जिससे आप आसानी से पार जा सकते हैं, अगर ये एक छोटे दौर की जरूरत है, तो शादी मत कीजिए, मैं आपको बता रहा हूँ. क्यूंकि बंद जाने का कोई फाइदा नहीं है, क्यूंकि बंदने के साथ ये सिर्फ दो लोग ही नहीं रहेंगे, ये चार या कभी-कभी छे हो जाते हैं. मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये गलत है, कि आप इसे चाहती है, यही सवाल है. हर इनसान को खुद के लिए सोचना चाहिए, नकि सामाजिक मानदंड से चलना चाहिए. सामाजिक चलन चाहे जो भी हो, मैं शुरू से ठीक यही बात कह रहा था. आप आध्यात्मिक सिर्फ तभी बनते हैं जब आपके चुनाव सौ फीसदी खुद के होते हैं, और आप दूसरी ताकतों से प्रभावित नहीं होते, आपको चुनना है कि क्या ये ज़रूरी है, अभी लोगों ने दूसरी तरह के समाधान ढूंड लिये हैं. पश्चिम में और भारत में भी काफी हद तक ये होने लगा है, ठीक है, हम शादी नहीं करेंगे, हम दोनों बस साथ रहेंगे, हम लोग साथ साथ रहेंगे. तो ये साथ रहना अगर आप बस एक इंसान के साथ रह रहे हैं तो ये वैसे भी शादी ही है ठीक है चाहे आपके पास शादी का सर्टिफिकेट हो या नहो पर अगर आप सोच रहे हैं कि आप हर सप्ता अपना साथ ही बदल सकते हैं तब आप खुद को एक गंभीर नुकसान पहुचा रही हैं क्योंकि जैसे आपके मन में याददाश्ट होती है वैसे ही आपके शरीर में याददाश्ट का भाव बहुत अधिक प्रबल होता है इसी वजह से हम आपको ऐसे स्थानों में ले जाते हैं बहले ही आप तारकिक रूप से कुछ न समझें उन्होंने लगातार उर्जा के स्थान और दूसरे प्रकार की संभावनाओं के स्थान इसलिए बनाए हैं क्योंकि शरीर उसे आत्मसाद कर लेगा और याद रखेगा शरीर की याद दाश्ट का भाव बहुत प्रबल होता है शरीर इसे आत्मसाद कर लेगा और याद रखेगा हो सकता है आप हिमाले को भूल जाएं लिकिन शरीर हिमाले को नहीं भूलेगा ये हमेशा याद रखेगा आप भूलने की बीमारी के कारण पूरी याद दाश्ट खो सकते हैं लेकिन बहुत एक शरीर में यादें बनी रहेंगी शरीर इसे नहीं छोड़ेगा बस क्यूंकि आपने अपनी याद दाश्ट खो दी है तो इस वजह से आप अपने कर्म तको नहीं खोने वाले हैं तो शारिरिक नजदीकी को हमेशा से यहां इस परमपरा में इसे रिणान उबंध कहा जाता है ये शरीर यादश्ट का एक गहरा भाविकसित कर लेता है और इस तरह की बहुत सारी यादें एक खास स्तर का ब्रहम और एक खास स्तर की पीड़ा पैदा करती है आप इसे स्पष्ट रूप से देख सकते हैं आप इसे बहुत साफ देख सकते हैं जो लोग अपने जीवन के साथ लापरवा है वो सही माइने में आनंद को कभी नहीं जान पाएंगे वे बस वैसे ही रहते हैं कृपया आप इसे अपने आसपास द्यान से देखें ये साफ दिखता है जो लोग अपने शरीर को लेकर अनुशासित नहीं है वे कभी पूरी तरह से हस नहीं सकते नहीं पूरी तरह से रो सकते हैं वे ऐसे बन जाते हैं क्योंकि एक ही जीवनकाल में, बहुत एक शरीर में ब्रहमित होने वाली यादें कई ऐसे प्रभाव डालेंगी, तो इन जरूरतों को पूरा करने का ये कोई समाधान नहीं है, तो आप या तो शादी कीजिए या शादी मत कीजिए, कि आप इन जरूरतो ये होगा कि आप एक महीने की छुट्टी लें, आश्रम में रहें और बस ध्यान करें, जब आप निरने ले लें, तब आपको इस पश्टता की स्थिती में होना चाहिए, किसी से प्रभावित होकर नहीं, ने तो गुरू के द्वारा और नहीं समाज के द्वारा, आप किसी से प्रभावित नहों, खुद को स्पश्टता की एक काखास अवस्था में लाइए, उस स्पश्टता में देखिए कि आपकी जरूरत क्या है, आपकी जरूरत वाकई कितनी तीवर है, अगर ये जरूरी नहीं है, तो बात खत्म, एक बार जब आप फैसला कर लें, तो उस द चुनते हैं, अगर आप उसे पूरे दिल से करते हैं, तो ये बहुत बढ़िया बात है, फिर भी ये सबसे अच्छी चीज नहीं है, क्योंकि दुनिया में कुछ भी सबसे अच्छी चीज नहीं है, जो आप कर रहे हैं, उसमें अगर आप वाकई खुद को जोंग देते हैं, तो ये बहुत अच्छी बात है, लिकन ये सर्वश्रेष्ट चीज नहीं है, सर्वश्रेष्ट में दूसरे लोग शामिल होते हैं, है न, बेस्ट का मतलब है, बेस्ट सौदे का मतलब है कि आप हर किसी से बेहतर हैं, इसमें दूसरे लोग शामिल हैं, ये खुद को हराने की प मैं सबसे अच्छा काम नहीं कर रहा हूँ हिमाले की गुभाओं में रहने वाले योगी वो सबसे अच्छी चीज नहीं कर रही है वो खुद के लिए एक शांदार काम कर रही है कोई शादी शुदा है खुशी से अपने परिवार के साथ रह रहा है तो वो एक शांदार काम कर रहा है वो सबसे अच्छा काम नहीं कर रहा है तो सबसे अच्छा काम करने की कोशिश मत कीजिए जीवन बरबाद हो जाएगा क्यूंकि इसमें पूरी दुनिया शामिल है इसका मतलब है कि आपको सबसे अच्छा काम करने के लिए सिकंदर महान होना होगा और यकीनन उसने सबसे अची चीज नहीं की और नहीं कोई महान चीज की क्योंकि वो कुछ और करने के नाकाबिल था तो हमने कहा कि वो महान है और उसे खारिच कर दिया क्योंकि वो असल में मनुश्य कहलाने की किसी भी श्रेणी में नहीं आता तो ये ऐसी चीज है जिसके लिए आप अपने अंदर स्पष्टता का एक स्थर लाईए और अपना निर्ने लीजी एक बार जब आप फैसला कर लें फिर कोई भटकाव नहीं होना चाहिए क्योंकि निश्चल तत्वम जीवन मुक्ती अगर आप जब आप जो भी आप कर रही है आप बस पूरी भागीदारी से ज़ाडू लगाते हैं हर दिन आप ज़ाडू लगाएं आपको आत्मग्यान मिल जाएगा मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ इसके लिए इतना ही करना है पर समस्या यह है कि जो आदमी ज़ाडू लगा रहा है वो कुछ और बनना चाहता है कोई दूसरा ज़ाडू लगाना चाहता है ये इनसान वो करना चाहता है वो इनसान कुछ और करना चाहता है कोई भी अपना काम पूरी भागीदारी के साथ नहीं कर रहा यही पूरी समस्या है आप जो भी कर रहे हैं अगर आप उसे पूरी भागीदारी के साथ करते हैं अगर आप में निश्चल तत्वम है यानि आप जो कर रहे हैं आप उसी में लगे रहते हैं बस उसी में. हिमाले की सडकों पर गाड़ी चलाना आपके साथ यही करता है. ट्रेकिंग या परवता रोहन भी आपके साथ यही करता है. जब आप ये काम करते हैं, तो आप कुछ भी और नहीं कर सकते. आप कुछ और करने की कोशिश करेंगे, तो वो आपका आखरी काम होगा. अगर आप इन सडकों पर अपनी गाड़ी वाकई तेज चलाते हैं, तो आप सिर्फ वही कर सकते हैं. अगर आप कुछ और करने की कोशिश करते हैं, तो वो आप आखरी काम कर रहे होंगे. तो आप अपना जीवन उस तरीके से जीए, आप जो भी कर रहे हैं, आप बस पूरी तरह वही करें अगर आप में वो निश्चल तत्वम है, तो आप चाहे जो करें, वो ठीक है पर हर दिन बदलना बदलना बदलते रहना, जो लोग 15 साल से शादी शुदा हैं, अब वो सोच रहे हैं, शायद मुझे ब्रहमचरे लेना चाहिए था जो लोग दस साल से ब्रमचारी हैं अब वो सोच रहें शाद मुझे शादी कर लेनी चाहिए थी ये जीवन के अंतहीन बरबादी है